Pebbles Live.
Plank pose, कुंभासन। प्रथम वज्रासन में बैठ जाएं। अब अपने दोनों हाथों के पंजों को सामने की तरफ जमीन पर रखें। अब अपना शरीर ऊपर उठाएं। आपके शरीर का संपूर्ण भार आपके हाथों और पैर के पंजों पर होगा। अपनी रीढ़ की हड्डी सीधी रखें। गर्दन सीधी करके सामने की ओर देखें। इस अवस्था में कुछ देर रहकर आप अपने घुटने जमीन पर टेक दें और वज्रासन में बैठ जाएं। आप चाहें तो इस प्रक्रिया को दोहरा सकते हैं। ये आसन मोटापा दूर करता है, कब्ज की परेशानी से राहत दिलाता है। इस आसन को नियमित करने से कमर और पेट की चर्बी दूर होती है, हाथ और पैरों की मजबूती बढ़ाता है। आपकी कोहनियों में या हाथों में दर्द हो तो ये आसन ना करें। एड़ियों में दर्द वाले भी इस आसन से दूर रहें। स्क्वाट्स, मलासन। प्रथम सीधे खड़े रहिए। अब अपने पैरों को फैलाइए। एक से डेढ़ फीट की दूरी रखिए। अपने हाथ एक दूसरे से जोड़ लें। अब धीरे धीरे नीचे की ओर बैठ जाएं। कुछ समय इस अवस्था में रहकर सीधे खड़े हो जाएं। आप इस आसन को अपनी सुविधा अनुसार दोहराएं। इस आसन से कब्ज और गैस जैसी समस्याएं दूर होती हैं। ये आपके पैरों के मांसपेशियों में खिंचाव लाता है। इससे पेट की चर्बी कम होती है। अगर आपके पीठ में दर्द हो तो ये आसन ना करें। घुटनों में चोट या दर्द वाले भी इस आसन से दूर रहें। वृक्षासन। दाईं एड़ी को हाथों की मदद से बाईं जांघ ऊपरी हिस्से पर जोड़ दें। अब अपने हाथों को प्रार्थना की मुद्रा में जोड़ें। अब अपने दोनों हाथों को धीरे धीरे ऊपर लेके जाएं और प्रार्थना की मुद्रा में जोड़ दें। इस अवस्था में कुछ सेकंड शरीर का संतुलन बनाए रखें। अब हाथ नीचे लाएं और पूर्व अवस्था में लौट आएं।
इस प्रक्रिया को दूसरी तरफ से भी करें। इस आसन के फायदे: पैरों की मांसपेशियों को मजबूत बनाता है। छोटे बच्चों में कद बढ़ाने की संभावना बढ़ सकती है। शरीर का संतुलन बढ़ाता है। रीढ़ की हड्डी को मजबूत करता है। घुटनों में दर्द हो तो इस आसन से दूर रहें। हाई बी पी वाले ये आसन न करें। बद्ध पद्मासन। इस आसन को करने के लिए पहले आप पद्मासन में बैठ जाएं। अब अपना बायां हाथ पीठ के पीछे से आगे लाकर अपने बाएं पैर का अंगूठा पकड़ लें। इसी प्रक्रिया को दाएं हाथ से भी दोहराएं। अब आप बद्ध पद्मासन की मुद्रा में हैं। इस अवस्था में कुछ समय तक रहिए, फिर धीरे धीरे पूर्व अवस्था में आ जाइए। इस आसन के फायदे। ये आसन आपके नितंबों और घुटनों के जोड़ों का लचीलापन बढ़ाता है। आपके हाथ, पीठ, कंधों को मजबूत बनाता है। रक्त संचार तेज होता है। कमर दर्द, रीढ़ की हड्डी में चोट वाले इस आसन को न करें। कंधों में चोट, हाथ की हड्डी में चोट वाले भी इस आसन से दूर रहें।
भद्रासन। जमीन पर बैठकर दोनों पैर सामने रखें। अब पैरों को घुटनों से मोड़ें और दोनों एड़ियों को एक दूसरे से जोड़ लें। हाथों को घुटनों पर रखें और उंगलियों से जमीन को स्पर्श करें। रीढ़ की हड्डी को मजबूत बनाता है, पैरों को मजबूत बनाता है। घुटनों में दर्द हो तो ये आसन न करें। कमर में चोट या गंभीर दर्द हो तो इस आसन से दूर रहें। ब्रिज पोज, सेतु बंधासन। प्रथम अपने पीठ के बल लेट जाएं। अपने घुटनों को मोड़ लें। अपनी हथेलियों से जमीन को स्पर्श करें। अब अपने शरीर के निचले हिस्से को धीरे से ऊपर उठाएं। अब आपके शरीर का भार आपके कंधों, पैरों और हाथों पर होगा। इस आसन में आप एक मिनट तक रहिए, फिर धीरे से पूर्व स्थिति में लौट आएं। पीठ को मजबूत बनाता है, पाचन क्रिया ठीक करने में सहायता करता है, गर्दन और छाती की मांसपेशियों को मजबूत बनाता है, कमर और रीढ़ की हड्डियों को मजबूत बनाता है। हाई बी पी वाले इस आसन से दूर रहें। कमर में किसी भी तरह का दर्द हो तो ये आसन न करें। गर्दन दर्द हो तो इस आसन से दूर रहें। Pyramid pose. अपने पैरों को चौड़ा करके सीधे खड़े रहिए। दोनों पैरों के बीच अपने कद अनुसार दो या तीन फीट की दूरी रखिए। हाथों को अपनी पीठ के पीछे नमस्कार मुद्रा में जोड़ लीजिए।
अब धीरे धीरे दाहिनी ओर मुड़ें और शरीर को जमीन की तरफ झुकाएं। अब आपका सर आपके दाहिने घुटने के सामने होगा। इस आसन में आप तीस से साठ सेकंड तक रह सकते हैं। अब धीरे धीरे अपने सिर को उठाते हुए ऊपर आ सकते हैं। ये सारे स्टेप बाईं ओर से भी कीजिए। पिरामिड पोज के फायदे: पैरों को मजबूत करता है, रीढ़ की हड्डी, नितंबों और कलाइयों में खिंचाव लाता है, पाचन क्रिया में सुधार लाता है, दिमाग को शांत करता है। हाई बी पी और कमर दर्द से पीड़ित ये आसन ना करें। गर्भवती महिलाएं ये आसन ना करें। हाथों में चोट है तो इस आसन से दूर रहिए। शशांकासन। सबसे पहले आप वज्रासन में बैठ जाएं। अब नीचे झुककर अपना सिर जमीन पर टेक दें। अब अपने हाथों से अपने पाँव की एड़ियां पकड़ लें।
इस आसन के नियमित अभ्यास से पेट और कमर की चर्बी कम होती है। घुटनों में दर्द हो तो ये आसन न करें। सर दर्द या पेट दर्द हो तो ये आसन न करें। सिंहासन। ये आसन करते समय आप जमीन पर बैठ जाएं। अब अपने दोनों पैरों को एक एक करके घुटने में मोड़कर पीछे लेकर पंजों को आपस में मिला लें। अपनी दाईं और बाईं एड़ियों को ऊपर की ओर मोड़ लें। अपने दोनों हाथों को घुटनों पर रखें। मुंह खोलकर जीभ बाहर निकालिए और नाक से सांस लीजिए। सांस को धीरे धीरे छोड़ते हुए गले से आवाज़ निकालिए। तनाव कम करने में मदद करता है। चेहरे की झुर्रियों को कम करता है। आवाज़ मधुर बनाता है। घुटने में दर्द है तो ये आसन न करें। गले में दर्द हो तो इस आसन से दूर रहें।
Pebbles Live.